हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर ए के आज़ाद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Medical Dost। दोस्तों, रोज़ाना की तरह आज भी एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों, ये वीडियो ख़ास तौर से उनके लिए है जो अपने फेस को लेकर काफ़ी चिंतित रहते हैं। उनके फेस पे काफ़ी ज़्यादा एक्ने पिंपल्स की शिकायत रहती है, यानी कि कील मुहासे की शिकायत लंबे समय से है और बहुत से उन्होंने क्रीम इस्तेमाल कर लिया लेकिन उनको कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है। उनकी कील मुहासे जैसे कि तैसी पड़ी हुई है, जिसके चलते चेहरा देखने में काफ़ी ख़राब लगता है, भद्दा लगता है और चेहरे के जो रोम छिद्र हैं वो भी खुले हुए हैं, जिसके चलते चेहरे की स्किन स्मूथ नहीं लगती, जगह जगह गड्ढे महसूस होते हैं या फिर स्किन काली पड़ गई है, लाल लाल धब्बे पड़ गए हैं और इन तरह की समस्याओं से आप काफ़ी लंबे समय से परेशान हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिए। इस वीडियो में मैं जो जेल बता रहा हूँ, ये इन तरह की सारी समस्याओं को चुटकियों में ठीक कर देता है। वैसे तो दोस्तों, अगर आपको स्किन इन्फेक्शन की शिकायत है, यानी कि फेस पे किसी तरह के दाग धब्बे हैं, एक्ने पिंपल्स हैं, तो उन कंडीशन में किसी आप अच्छे स्किन के डॉक्टर को दिखाएं तो वो आपके लिए बेहतर है। लेकिन आप किसी अच्छे डॉक्टर को नहीं दिखा पा रहे हैं और आपकी समस्या बढ़ती जा रही है, तो उन कंडीशन में आप इस जेल का इस्तेमाल करके देख सकते हैं। अगर आपको फ़ायदा मिले तो आप इसे कंटिन्यू एक से दो महीने इस्तेमाल करें, नहीं तो आप अपने नज़दीकी स्किन डॉक्टर से जाके मिलें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देरी ना करते हुए उस प्रोडक्ट की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, वो प्रोडक्ट है acne star gel, जो कि आपको कुछ इस तरह के पैक में देखने को मिल जाएगा। पैक 22 ग्राम का ट्यूब आता है और प्राइस की बात करें तो एक सौ बीस रुपये आपको देना पड़ता है। और इसके फार्मूले की बात करें तो इसमें क्लिंडामाइसिन वन परसेंट और निकोटिनामाइड फोर परसेंट डाला गया है। एक्ने स्टार जो जेल है दोस्तों, ये मैनकाइंड फार्मा का एक बेस्ट प्रोडक्ट है। आप इस पे आंख बंद करके ट्रस्ट कर सकते हैं। अगर आपका फेस काफ़ी ज़्यादा बेकार लगता है कील मुहासे यानी कि एक्ने पिंपल से, या फिर आपके स्किन की छिद्र खुली हुई है, रोम छिद्र खुला हुआ है, जिससे आपका स्किन स्मूथ नहीं लगता, काफ़ी गड्ढा लगता है, जगह जगह दाग धब्बे हैं, तो उन कंडीशन में आप इस acne star gel का एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें, आपको बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा।
दोस्तों, इस जेल को पुरुष हो या महिला दोनों लगा सकते हैं, इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है कि ये सिर्फ महिलाओं के लिए है या सिर्फ पुरुष के लिए है, दोनों लोग लगा सकते हैं अपने फेस पे। और इसे लगाना कैसे होता है दोस्तों, यह भी मैं आपको बता देता हूं। अच्छे रिजल्ट के लिए आप इसे दिन में दो बार लगाएं, यानी कि सुबह नॉर्मल पानी से अपने चेहरे को अच्छी तरह से साफ कर लें ताकि मेकअप या फिर डस्ट, धूल धक्कड़ जो है आपके चेहरे पे चिपका हुआ है वो अच्छी तरह से धुल जाए। उसके बाद आप इस acne star gel को अपने इफेक्टेड एरिया पे अच्छी तरह से रब करके लगाएं, यानी कि अच्छी तरह से मिलाकर लगा दें और उसे छोड़ दें इसी तरह से। ये प्रक्रिया आप दिन में दो बार कर सकते हैं, यानी कि सुबह और शाम, रात में सोने के टाइम भी आप लगा सकते हैं। इस जेल की सबसे बड़ी खासियत यह है कि ये हमारे फेस पे जो सूर्य की पैराबैंगनी किरणें पड़ती हैं और उनकी वजह से हमारे चेहरे झुलस जाते हैं, काले पड़ जाते हैं या स्किन पे स्वेलिंग हो जाती है, तो उनमें भी काफ़ी अच्छा ये काम करता है जो इसमें साल्ट डाला गया है। दोस्तों, इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो वैसे तो इसका साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम देखने को मिलता है, लेकिन जिन लोगों को सूट नहीं करता उनकी स्किन पे ड्राई हो सकती है, उनकी स्किन उसमें ईचिंग हो सकता है, तो इस तरह के साइड इफ़ेक्ट देखे जाते हैं। अगर इस तरह के साइड इफ़ेक्ट आपको दिखे तो आप इस क्रीम को बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से जाकर मिलें। तो ये था दोस्तों acne star gel के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आपके मन में कोई भी डाउट हो इस प्रोडक्ट से रिलेटिव तो कमेंट ज़रूर करें, हम आपके कमेंट का ज़रूर रिप्लाई देंगे। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।